हेलो फ्रेंड्स, आपका बहुत बहुत स्वागत है हमारे चैनल पर। दोस्तों, चैनल पर नए हैं तो मेक श्योर उसे सब्सक्राइब ज़रूर करें, क्योंकि हम लेकर आते हैं सुमित महल और नेहा की लेटेस्ट अपडेट। और अगर आपको वीडियो अच्छा लगे तो एक लाइक ज़रूर कर दीजिए। साथ ही अगर आप ऑलरेडी मेरा चैनल आपने सब्सक्राइब किया तो मैं आपका दिल से धन्यवाद करता हूँ। और कमेंट सेक्शन में अपना ओपिनियन रखना ना भूले इस वीडियो के बारे में कि भाई आपको ये वीडियो कैसे लगा। दोस्तों, आपको बता दें कि जिस तरह से यहाँ पर सुमित महल ने अपने आप को एक्सप्रेस किया है और जैसे वो उस दिन वो मंदिर गए थे, बहुत सारी आज बातें यहाँ पर सुमित महल को लेकर सामने आई है। दरअसल आपको बता दें कि हमारी फैमिली मास मीडिया से बिलोंग करती है।
दरअसल हमारे
मास मीडिया की कुछ फ्रेटर्निटी जब यहाँ पर पहुँची जबलपुर ताकि पता कर पाए कि भाई कितना ज़्यादा परेशान है यहाँ पर सुमित भाई, तो हैरान करने वाली यहाँ पर सच्चाइयाँ सामने आई, जो मैं आपको आज कम से कम दस खुलासे ऐसे करूँगा जो आपके पैरों तले ज़मीन खिसक जाएगी। तो दोस्तों, सबसे पहले आपसे रिक्वेस्ट है कि वीडियो को पूरा वॉच करें ताकि आपको पूरी इन्फॉर्मेशन मिले, क्योंकि ये एक एक इन्फॉर्मेशन आपके लिए बहुत ज़्यादा बेनिफिशियल हो सकती है। क्योंकि अगर आप जानना चाहते हैं कि वाकई सुमित महल ये सारी चीज़ों का जवाब क्यों नहीं दे रहे, क्यों नहीं वो डिसीजन ले पा रहे हैं, तो दोस्तों इसके पीछे एक नहीं, दो नहीं, कम से कम दस कारण आए हैं सामने। तो वीडियो को बहुत ध्यान से देखिए, क्योंकि आज जो मैं खुलासे करने वाला हूँ पूरी social media पर आपको ये सुनने के लिए नहीं मिलने वाला है। चलिए शुरू करते हैं। सबसे पहले दोस्तों, जब हमारे मीडिया कर्मी वहाँ पर पहुँचे जबलपुर में ताकि पता किया जाए कि वाकई सुमित महल इतना ज़्यादा मेंटली ट्रॉमा, तो वहाँ पर जब हमारे मीडिया कर्मी ने कुछ लोगों से पूछा कि भाई ये लोग दो दो दिन घर से बाहर नहीं निकलते हैं, इनको यहाँ पर डॉक्टर के पास जाना पड़ता है क्योंकि इनके घर यहाँ पर बीपी पेशेंट है, शुगर पेशेंट है, क्यों ऐसी हालत इनकी है और क्यों आप लोग यहाँ पर इन्हें हेल्प नहीं करते, ये सारी चीज़ें यहाँ पर हमारे मीडिया कर्मी पूछने गए तो उन लोगों ने कुछ ऐसे जवाब दिए जो वाकई हम भी संद रह गए सुनकर।
में है। जब
दरअसल आपको बता दें कि उनका कहना है कि भाई इनकी तो जोरों शोरों से यहाँ पर शादी की तैयारियाँ शुरू होगी, टेंट वगैरह लग रहे हैं, जितने भी यहाँ पर डेकोरेशन की चीज़ें हैं ये सारी चीज़ें हो रही हैं। रोज़ के रोज़ इनके घर कुछ लोग आते हैं जो बेसिकली यहाँ पर वेडिंग से रिलेटेड लोग हैं, जो इनसे पैसे भी लेकर जाते हैं, क्योंकि इनके आस पड़ोस के लोगों ने ये सारी चीज़ें खोल दी। अब इन्होंने कहा कि भाई ये लोग तो कोई टेंशन में नहीं लगते, मुझे तो यहाँ पर बहुत ज़्यादा खुश लगते हैं ये लोग, हमें लगता ही नहीं कि भाई ये लोग कभी डॉक्टर के पास जाते हैं, हमने तो कभी देखा ही नहीं। ये लोग शादी की तैयारियाँ कर रहे हैं, इनके घर यहाँ पर रौनक है।
दोस्तों, अब यहाँ पे ये बात हमें क्यों नहीं पता चली कि शादी की तैयारियाँ शुरू हो रही हैं, रौनक है इनके घर, वेडिंग से रिलेटेड टेंट वाले, खाने वाले सब लोग आ रहे हैं, क्योंकि इन्होंने अपने घर का कभी होम टूर करवाया ही नहीं। आप ज़रा सोचिए, क्या कभी विन्नी ने अपने घर का होम टूर करवाया, कभी दिखाया है कि भाई हम हमारा घर ऐसा है वैसा है? कभी नहीं दिखाया, ताकि किसी को पता ही नहीं चले कि भाई ये लोग कहाँ पर रहते हैं। चलो बहुत अच्छी बात है, लेकिन जिस तरह से यहाँ पर इन्होंने पूरी एक्टिंग की है वाकई काबिल तारीफ है। दोस्तों, सबसे पहले मैं आपको बता दूं कि जब मंदिर वाला व्लॉग आया था तो मंदिर वाला व्लॉग डाला किसने था? आकांक्षा ने। बराबर आपको आकांक्षा कौन है? उसके दोस्त की वाइफ, मतलब यहाँ पे सौरभ की वाइफ। अब जब इनको लगा है कि भाई ये जो सुमित महल है इतनी ज़्यादा हाइप मिल रही है, इतनी ज़्यादा हाइप मिल रही है, तो हम भी क्यों ना बहती गंगा में हाथ धो लें, बराबर। अब दोस्त की वाइफ का नाम है आकांक्षा, जिसका चैनल है जबलपुर की आकांक्षा। आपने भी देखा होगा, मैंने भी देखा है यहाँ पर। सबसे पहले जब मंदिर वाला व्लॉग डाला था तो थंबनेल में यहाँ पर सुमित दिख रहे थे, आपने भी देखा, जिसको, जिसमें यहाँ पर उसे लैक्स ऑफ व्यूज़ मिले, हमने भी देखा। अब यहाँ पर कहते ना कि एक जानवर को अगर खून लग जाए तो फिर वहाँ पर वो वही चीज़ दोबारा करता है जो उसने पहले किया। अब यहाँ पे आकांक्षा को खून लग गया। उसके बाद आकांक्षा ने क्या किया, यहाँ पर फैमिली व्लॉग डाला। अब उसके बाद उसे व्यूज़ नहीं मिले। अब कल जाकर फिर से उसने यहाँ पर सुमित का थंबनेल लगा दिया और ये चीज़ यहाँ पर बताई गई, और उसे ये नहीं पता था कि मैं अपने जाल में खुद फंस जाऊंगी। उसने पूरा सेटअप दिखाया कि भाई यहाँ, यहाँ पर शूट करते हैं ये लोग, कुछ डॉलर्स वगैरह का एक्सचेंज हुआ। यहाँ पर हमने देखा इतनी बड़ी चौंकाने वाली बात कि भाई जहाँ पर सुमित महल और उसके दोस्त ने वो व्लॉग बनाया था, साथ में रखे थे यहाँ पर सिल्वर बटन, गोल्डन बटन, वहीं पर यहाँ पर अब कुछ तैयारियां शुरू हो रही है और उन्होंने पूरा यहाँ पर सेटअप दिखाया। ठीक है, ये सेटअप आपने भी गौर से अगर आप देखोगे ना तो वो वही सेटअप है जहां पर सौरभ और यहाँ पर सुमित ने अपना ब्लॉग बनाया था। ठीक है, अब हैरानी की बात तो ये है, जो इंसान कहता है कि भाई यहाँ पे मैं एंजाइटी का ट्रीटमेंट चालू है, मेंटल ट्रॉमा, मेंटल टॉर्चर, घर से बाहर नहीं निकल पा रहे हैं, यार वो इंसान मुझे समझ में नहीं आता है कि भाई दूसरे व्लॉग्स में शूटिंग कैसे कर रहा है, उसकी क्लिप्स कैसे आ रही है। वो जो दोस्त की वाइफ है आकांक्षा, वो बहती गंगा में हाथ धो रही है और यहाँ पर दिखा रही है कि भाई ये लोग तो बहुत खुश हैं।
और यहाँ पर तो जो सुमित है ये तो कुछ और ही दिखा रहा है। अब ज़रा सोचिए कि भाई जो इंसान टेंशन में है, दो दो दिन सो नहीं रहे, नींद एक घंटा मिलती है उसके, रोज जबलपुर के लोग उसमें घर आते हैं, social media पर उसकी बेइज्जती हो रही है, तो वो इंसान यहाँ पर जैसे उसको दिखाया गया है, दर्शाया गया है पूरी क्लिप में, ऐसे कैसे हो सकता है? एक इंसान खुश भी हो सकता है, एक इंसान यहाँ पे उसी समय यहाँ पर इतना ज़्यादा टेंशन में भी हो सकता है। ज़रा आप सोच के देखिए। दरअसल आपको बता दें कि अब तक सुमित महल यहाँ पर कोई जवाब क्यों नहीं दे रहे, क्योंकि यहाँ पर हो ना हो कि भाई उन्हें शादी नेहा से ही करनी है। अब कुछ लोग कहते हैं कि भाई बहुत बड़ी कमज़ोरी हाथ लगी है नेहा के हाथ में सुमित के बाद। दरअसल गौरी घाट के लोगों का कहना है कि इन्हें पहले कोई नहीं जानता था, लेकिन जब से ये रिश्ता जुड़ा है पूरी दुनिया में यहाँ पर इनकी पहचान होगी, इनकी इमेज और इनकी गुडविल बढ़ गई। अब यहाँ पर यही चीज़ देखते हुए जब सौरभ ने सोचा कि भाई इतनी ज़्यादा हाइप मिल रही है तो क्यों ना यहाँ पर हम लोग भी बहती गंगा में हाथ धो लें। व्लॉग यहाँ पर आकांक्षा ने डाला था, उसकी यहाँ पे अपने टाइटल पढ़ा, शादी की तैयारियाँ शुरू। इसका मतलब कहीं ना कहीं वो जानते हैं कि ये रिश्ता कहीं भी, भी टूटने वाला नहीं है। इस वजह से तो कोई भी डिसीजन यहाँ पर नहीं ले रहे और कहते हैं कि भाई जब तक दूसरे पक्ष की बात नहीं सुनेंगे तब तक हम कोई यहाँ पर डिसीजन नहीं लेंगे। आप सोच सकते हैं इतनी बड़ी बात होने के बाद भी अब तक यहाँ पर ये चुप क्यों है। और जो चीज़ें यहाँ पे गौरी घाट के लोगों ने, वहाँ के लोगों ने बताई हैं सुमित के बारे में, वो तो वाकई हैरान करने वाली, क्योंकि यहाँ पर कुछ और ही दिखा रहे सुमित और वहाँ पर पीछे कुछ और ही। बता दें कि अंगूठी का क्या किस्सा है। अंगूठी लोगों को गुमराह करने के लिए उतारी गई है। जैसे आपको याद होगा कि भाई सुमित की बहन ने अपने इंस्टाग्राम से, अपने वाईटी से ये सारे एंगेजमेंट वीडियोस को निकाल दिया ताकि लोगों का मुंह बंद हो जाए, लोग चुप हो जाए यहाँ पर, ताकि कोई भी इस तरह की comment ना करे। और जब बात ठंडी हो जाएगी तो फिर से यहाँ पर वीडियो डाल देंगे, क्योंकि उसे प्राइवेट किया। अब यही बात है कि भाई अंगूठी सुमित ने इसलिए उतारी कि आके लोगों का मुंह थोड़े टाइम के लिए बंद हो जाए और जैसे ही मामला ठंडा होगा फिर से वो अंगूठी पहन ले। साथ ही आपको ये भी बता दें कि भाई सौरभ और यहाँ पे सुमित ने ये वीडियो क्यों बनाया था, ताकि वो चाहते हैं कि भाई ये किस्सा सारे रिएक्शन चैनल वाले social media से यहाँ पर ख़त्म हो जाए, निकल जाए, ताकि हम लोग उसके बाद चैन से शादी कर सकें। क्योंकि जब तक यहाँ पर ये जो इशू है, जो कंट्रोवर्सी चल रही है, जब तक ये रिएक्शन चैनल वाले ख़त्म नहीं करेंगे तब तक यहाँ पर शादी नहीं हो पाएगी। क्योंकि सोच सकते हैं कि भाई सुमित की एज कहीं ना कहीं पैंतीस प्लस है और आज तक उसकी शादी क्यों नहीं हुई? क्या रीज़न है? क्या उनमें कोई खोट थी? इतनी अच्छी पर्सनैलिटी, क्या उनको यहाँ पर कवारी लड़की नहीं मिल सकती है? यहाँ पर एक बच्चे की माँ से शादी करने के लिए तैयार है, तो कुछ तो बात है। इस वजह से यहाँ पर इस रिश्ते के लिए उन्होंने हाँ किया हुआ है। और इसलिए तो यहाँ पर हज़ार लाखों लोगों के कहने के बावजूद भी यहाँ पर ये रिश्ता छोड़ने के लिए तैयार नहीं। दोस्तों अगर आप इनकी स्ट्रेटजीज पे थोड़ी सी नज़र डालोगे ना, तो सबसे पहले आकांक्षा का मंदिर वाला व्लॉग आया, फिर उसके बाद अगले दिन यहाँ पर सुमित की बहन का व्लॉग आया, फिर उसके बाद यहाँ पर सुमित का व्लॉग आया, फिर उसके बाद वापस से आकांक्षा का व्लॉग आया। तो यहाँ पर कहीं ना कहीं ये लोग व्यूज़ कमाने के चक्कर में लगे हुए हैं, इस वजह से एक ही जगह पर अपने दोस्त के साथ बैठकर यहाँ पर ये सारी चीज़ें शूट की। और अब भी याद रखना, अभी भी ये जो व्लॉग यहाँ पर सुमित और उसका दोस्त बना रहे हैं, ये सुमित के घर का नहीं है। क्यों नहीं है? क्योंकि वो लोग नहीं दिखाना चाहते कि भाई हम किस घर में रहते हैं, क्योंकि वहाँ पर शुरू हैं शादी की तैयारियाँ। तो दोस्तों आपको क्या लगता है, हमारी बातों से आप कितना सहमत है, हमें comment बॉक्स में ज़रूर बताएं। वीडियो अच्छा लगा हो तो एक लाइक ज़रूर कर दीजिए। Thank you.